Hello students, today I will teach you a story, okay, story का नाम है Mercury and the Woodcutter, Mercury यहां बुद्ध भगवान को माना गया है, प्लैनेट में Mercury होता है ना, एक प्लैनेट में, तो बुद्ध देवता इनको माना गया है, and the Woodcutter, Woodcutter में लकड़ारा, Once a poor Woodcutter was cutting a tree, एक बार एक गरीब लकड़ारा पेड़ को काट रहा था, while cutting, जब काट रहा था, his axe slipped, मतलब उसकी कुलहाड़ी फिसल गई, and fell into the river, और नदी में गिर गई, Mercury offered to help him, Mercury भवान उसको लकड़ारे को offer करते हैं, मतलब कहते हैं कि क्या मैं तुम्हारी help करूं, He dived into the river, उन्होंने नदी में डुप की लगाई, and brought out a golden axe, और सोने की कुलहाड़ी उसमें से निकाला बाहर, The woodcutter said, लकड़ारा बोला, it is not mine, यह मेरा नहीं है, Mercury dived into the water second time, Mercury भवान फिर से एक बार, second time, मतलब दूसरी बार पाने में डुप की लगाई, and brought out a silver axe, और उसके बाद उन्होंने चान्दी की कुलहाड़ी निकाली, no, it's not mine, woodcutter said, sadly, woodcutter लकड़ारा दुखी होकर बोला, no, यह भी मेरी नहीं है, Mercury dived again, Mercury भगवान फिर से उसमें एक बार जो है, डुप की लगाई, and brought out a missing axe, उसके बाद उसमें से, जो उनकी miss हुई थी, मतलब जो लोही की कुलहाड़ी जो है, उनकी गिरी थी उसमें पानी में, उसको निकाली, the woodcutter was happy, woodcutter उसको देखकर happy हो गया, मतलब खुस हो गया, and thanked Mercury, और जो है, Mercury को thank you बोला, Mercury gifted him, Mercury भगवान ने उनको गिफ्ट किया, the other two eggs, two, जो उसने सोने और सांदी की कुलहाड़ी को नहीं लिया था, वो भी भगवान ने उनको gift कर दिया लकड़ारे को, इमानदार, इसमें moral of the story, moral of the story यह है कि honesty is the best policy, honesty मतलब इमानदारी सबसे अच्छी नीती है, सबसे अच्छा गुड़ है, मरगरी भगवान इसलिए लकड़ारे पर प्रसन हुए कि उसने इमानदारी दिखाई, उसने सोने और सांदी की कुलहाड़ी को अपना नहीं बताए, इसलिए उन्होंने लाश्ट में उनको सोने और सांदी की कुलहाड़ी को भी gift किया, बेटा इसको आप लोग प्रैक्टि